एक दौर है जब social welfare की कंसेप्ट नेशनल लेवल पर भी थी और स्टेट्स में भी थी कि अभी social welfare के कुछ काम करें, और वो इसलिए थी कि जो वर्ल्ड ओवर सोशल रिफॉर्म की ऐसी कंट्रीज थी जिन्होंने करके दिखाया, तो कारखानेदारों वाले स्टेट्स ने भी वो social welfare स्टेट का कंसेप्ट लेना पड़ा। और Haryana हिंदुस्तान में भी आ रहा है, Haryana में भी आ रहा है। उस टाइम पे आप देखेंगे स्कूल, शिक्षा का, स्वास्थ्य का एक ढांचा खड़ा हुआ, मतलब वो जितना होना चाहिए था उतना तो नहीं हुआ, लेकिन हुआ। जैसे मैंने कहा कि सड़कों का निर्माण है, बिजली आई, घर घर उसमें नहर आई, ये एक दौर है। और उस दौर में वो Politics भी थोड़ी बेहतर होती थी एक तरह से, मतलब एक वो सकारात्मक काम करने की तरफ। अब मैं यहाँ देख रहा हूँ जैसे Rohtak में ही मतलब भाई दस बारह पंद्रह साल हो गए, यहाँ की कोई Politics उस तरह से इफ़ेक्टिव नहीं है, तो एक भी तो ऐसी चीज़ नहीं है जो इन बारह साल में हुई हो। वेलफेयर की कोई उस तरह की अब नहीं रही, और पिछले दस बारह साल में तो बिल्कुल नहीं दिखाई देती कि भाई कोई ऐसी चीज़ें जिससे कि मतलब लोगों की Pro-People कोई ऐसी चीज़ बनाई हो जिससे लोगों का ज़्यादा अपने हिसाब से, मतलब जैसे मतलब अब, अब शिक्षा में आप देखें कि प्राइवेट स्कूल में जाओगे तो आपको आठ सौ रुपये सरकार देगी, और सरकारी में जाओगे तो पाँच सौ रुपये आपसे फीस लेगी। तो ये क्या मतलब, ये तो शिक्षा का व्यापारीकरण ही है ना। Health में जैसे मैं कहूँ कि अभी पहले जिस तरह का था मतलब प्राइवेटाइजेशन, ये अभी असेंबली में आया, मैं जो कहता था Health के बारे में कि ये खास ढंग से मतलब हो रहा है, असेंबली में माना गया है कि ज़्यादातर मेडिकल कॉलेजेस में फोर्टी से लेके फोर्टी फाइव परसेंट तक सीटें खाली पड़ी हैं कंसल्टेंट्स की। अब सीटें खाली पड़ी हैं तो आप समझ सकते हैं कि कैसी मेडिकल Education, बच्चा कैसा डॉक्टर बनेगा वो। भाई मेरे को जब चार काम करने हैं, मतलब जो एक काम मुझे सिर्फ पढ़ाई का करना था, मुझे मरीज भी देखना है, मुझे सर्जरी भी करनी है, तो जाहिर है आप तो ये स्वास्थ्य के कंटेक्स्ट में तो मैं ये कह रहा हूँ कि बहुत चैलेंजिंग सिचुएशन पैदा हो गई है गांव के स्तर पे भी और अदरवाइज भी अगर देख।